हेलो दोस्त, ALP Technician परीक्षा में replacement panel जारी हुआ है। Waiting list कैंडिडेट और स्टैंड बाई लिस्ट क्लियर करके replacement panel, और ख़ास करके यहाँ पे केवल टेक्नीशियन है, यहाँ पे एलपी नहीं है। और टेक्नीशियन में भी पीसीएम टेक्नीशियन का ज़्यादा पैनल है, 134 नंबर कैटेगरी और 136 नंबर कैटेगरी का। rrb Guwahati है, इसकी वेबसाइट पे हम देखेंगे कि इस replacement panel में कितने लोगों का शामिल किया है। तो 10 6 16 4 20 और एक एक इस कैंडिडेटों का पैनल जारी है। तो यहाँ पे आप rrb Guwahati में आएंगे तो कल के डेट में पैनल का है, लेकिन शो हो रहा है आज 20 तारीख को। तो यहाँ पे देखिए ALP Technician centralised notification एक अब्लिक अठारह, असिस्टेंट लोको पायलट टेक्नीशियन परीक्षा में replacement panel किसका है, टेक्नीशियन पोस्ट का, या कह सकते हैं डायरेक्ट Technician-III का पैनल ये जारी हुआ है, उसमें भी पीसीएम का ज़्यादा हुआ है। बिना देरी किए इस पैनल को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हमारे पास ये पैनल आएगा। तो पैनल में देखिए क्लियर लिखा हुआ है सारी condition, replacement panel for technician centralised notification एक अब्लिक अठारह में खास करके Waiting list और स्टैंड बाई कैंडिडेट को लिया गया है, जिसमें कैटेगरी नंबर सैंतालीस, तिरानवे, एक सौ चौंतीस और एक सौ छत्तीस नॉर्थ फ्रंटियर Railway Guwahati का कह सकते हैं पैनल है। और इनकी आगे की प्रोसेस आपकी डिवीज़न से किया जाएगा जब इनकी सारी डॉक्यूमेंट सही रहेगी। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो पहले ही हो गया है, दोबारा होता नहीं है जनरली, लेकिन फिर भी आरआरबी का अधिकार है कि वो कर सकता है और आगे की प्रोसेस आपका डिवीज़न से किया जाएगा। अब इसमें पैनल में देखेंगे एक एक करके डिटेल में, तो देखिए पहले सैंतालीस नंबर है जिसमें चार कैंडिडेटों का है डीजल इलेक्ट्रिकल पावर कैटेगरी के लिए, और दूसरा मैकेनिकल वर्कशॉप के लिए एक है। और बाकी आगे देखेंगे कैटेगरी नंबर 134 और 136 की बात करेंगे तो 134 में 16 कैंडिडेट का है और 136 में 10 कैंडिडेटों का नाम है, यानी पीसीएम सिग्नल के लिए कह सकते हैं, जिसमें आईटीआई कैंडिडेट भी हो सकते हैं, लेकिन कटअप ज़्यादा गया था तो पीसीएम वाले ज़्यादा यहाँ थे, एक तो क्लियर है। तो यहाँ से अगर जोड़ ले तो 10 यहाँ से कह सकते हैं और 16 यहाँ से, एक यहाँ से, सोलह चार, सोलह दस छब्बीस, एक सत्ताईस और चार इकतीस लोगों का है। तो मैं इक्कीस जोड़ दिया था तो इकतीस लोगों का यहाँ पे नाम पैनल में है थर्टी एंड वन का। मैं तो यहाँ पे कह सकते हैं कि पैनल एक अच्छा पैनल है और आने वाले दिनों में ऑल आरआरबी का आएगा। अब कुछ लोगों का कमेंट आता है कि इसकी ज्वाइनिंग कब होगी, तो देखिए दोस्त, ज्वाइनिंग की तो टाइम फिक्स होती नहीं है, जनरली एक मंथ या तीस दिन होता है कि इतने दिन में प्रोसेस हो जाती है, लेकिन अब डिपेंड करता है आरआरबी की इंटरनल मैटर पे कि कितना वैकेंसी है, कितनी ज़रूरत है, कितने टाइम में करा देगा, तब उसकी आगे की प्रोसीजर होती है और ज्वाइनिंग उसके के हिसाब से आगे भी बढ़ती रहती है। तो आगे का प्रोसेस आपको डिवीज़न से आपके घर पे आएगा। तो कहिए इतने लोगों को 38 लोगों के लिए बधाई है। Thank you, धन्यवाद।